आज के खबरनामा के प्रायोजक हैं Shri Krishna group of institutions Ahmednagar Sitapur. सह प्रायोजक JPS Bajaj station road Sitapur.
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर।
और मैं सत्या सिंह।
पेश हैं सीतापुर की सुर्खियों वाला खबरनामा। जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने शहर स्थित मंडी समिति में चल रहे सरकारी धान क्रय केंद्रों का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने किसानों से बातचीत की और विपणन शाखा के धान क्रय केंद्र प्रथम पर तौल करा रहे कृषक अजय प्रताप सिंह के धान की नमी चेक कराई। जिलाधिकारी ने क्रय केंद्र प्रभारियों को किसानों के साथ संवेदनशील व्यवहार करने की नसीहत भी दी।
सीतापुर पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल की है। पिसावा के देवकली में बरेली की महिला को जिंदा जलाए जाने का प्रयास करने के मुख्य आरोपी कौशल व प्रताप को 48 घंटे के अंदर शाहजहांपुर के रोजा से गिरफ्तार कर लिया गया। इसके अलावा पुलिस ने प्रताप की मां कलावती, पिता बुद्धपाल व भाई मंगल को भी संरक्षण देने पर गिरफ्त में लिया है। बता दें, एसपी आरपी सिंह ने प्रताप व कौशल पर पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया था।
पुलिस अधीक्षक आरपी सिंह ने गिरफ्तार करने वाली टीम को शाबाशी दी है। सीओ मिश्रिख एमपी सिंह की अगुवाई में Misrikh inspector Manoj Yadav, Mahauli inspector Alok Mani Tripathi, Pisawan inspector Kunwar Bahadur Singh, स्वाट टीम प्रभारी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह व सर्विलांस प्रभारी विजयवीर सिंह सिरोही मैं हमराही फोर्स शामिल रहे।
सदरपुर थाने के गांव बजहेरा में युवक की ओर से तमंचा लहराना थाना पुलिस को भारी पड़ गया। एसपी आरपी सिंह ने दरोगा उमाकांत, हेड कांस्टेबल ऋषि देव व आरक्षी विक्रांत कुमार को निलंबित कर दिया है। बता दें कि पिछले एक सप्ताह में एसपी आधा दर्जन से अधिक पुलिस कर्मियों को निलंबित कर चुके हैं। जनमानस में एसपी की कड़क कार्यशैली की तारीफ हो रही है। चर्चा है कि पुलिस विभाग में इस तरह ताबड़तोड़ निलंबन कई वर्षों बाद देखने को मिले हैं।
रामकोट थाना के गांव हबीबपुर में शराब की दुकान में सेल्समैन सर्वेश कुमार जायसवाल मृत मिला। दुकान में शव मिलने से मोहल्ले में सनसनी फैल गई। मृतक के पिता ने हत्या का आरोप लगाया है। बता दें, सर्वेश कुछ दिन पहले ही एक मामले में चौदह वर्ष की सजा काटकर आया था। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है।
सीएचसी हरगांव अधीक्षक नितेश वर्मा व उनकी पत्नी के साथ गुरुवार को जिले में 27 नए कोरोना के मरीजों की पहचान की गई है। शहर की नई बस्ती, हैप्पी होम कॉलोनी व विजय लक्ष्मी नगर द्वितीय बटालियन में दो दो और सत्ताईसवीं बटालियन पीएससी पांडे नगर व हेमपुरवा में एक एक केस मिला है। हरगांव में चार, महमूदाबाद, पिसावा व सिधौली में तीन तीन और बेहटा, कसमंडा, खैराबाद, मोहाली व मिश्रिक में एक एक केस निकला है, जबकि दो केस अन्य स्थानों के हैं। इसी के साथ जिले में कुल कोरोना केस तीन हजार सात सौ चौवन हो गए हैं।
रामपुर कला थाना के गांव सोहरिया में 22 वर्षीय सर्वेश यादव का शव तालाब में उतराता मिला। आरोपी प्रधान करुणेश कुमार वर्मा, राहुल व रामविलास पर हत्या का आरोप लगाते हुए परिजनों ने शव को रखकर पाँच घंटे तक प्रदर्शन किया। इस मामले में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। एडिशनल एसपी दक्षिणी एनपी सिंह, सीओ सिधौली दिनेश यादव व तहसीलदार अशोक कुमार दल बल के साथ घटनास्थल पर भारी पुलिस बल के साथ पहुंचे और परिजनों को समझा बुझाकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बता दें, 22 सितंबर को यही युवक गायब हो गया था और अगली सुबह गांव के खेत में बंधा मिला था। पुलिस ने बयान का वीडियो तो बनाया, लेकिन कार्रवाई करना मुनासिब नहीं समझा था।
धान क्रय केंद्रों से मिल रही शिकायतों पर विपणन विभाग ने सफाई पेश की है। जिला खाद्य विपणन अधिकारी अरविंद कुमार दुबे ने बताया कि किसी भी केंद्र पर बोरे आदि की कमी नहीं है। यदि किसी संस्था को कोई केंद्र प्रभारी बोरा, श्रमिक आदि के अभाव का बहाना बनाकर खरीद करने में आनाकानी करता है तो किसान सात आठ तीन नौ पाँच छः पाँच एक तीन नौ व सात पाँच शून्य पाँच सात दो नौ पाँच आठ छः पर संपर्क करें, तत्काल समस्या का समाधान किया जाएगा। उन्होंने बताया कि किसान धान सुखा कर लाएं, सत्रह प्रतिशत नमी की सीमा तक का ही धान खरीदा जाएगा।
थानाध्यक्ष रेउसा पुष्पराज कुशवाहा एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। उन्होंने पूर्व विधायक महेंद्र कुमार सिंह झीन बाबू की सुपौली स्थित आम की बाग में काम कर रहे मजदूरों को पकड़कर पिटाई की है। आरोप है कि सिपाही टुन्ना यादव व शिवेंद्र पांडे ने जुआ खेलने के आरोप में जेल भेजने की धमकी देकर छियालीस सौ रुपये भी छीने हैं। पूर्व विधायक ने न्याय न मिलने पर धरने पर बैठने की चेतावनी दी है।
कृषि विज्ञान केंद्र कटिया में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के ग्रामीण महिला तकनीकी पार्क कार्यक्रम के तहत प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। केंद्र के अध्यक्ष डॉक्टर आनंद सिंह और परियोजना की प्रधान अन्वेषक डॉक्टर श्रीमती सौरभ ने कृषि अवशेषों से चारकोल, गोबर से नर्सरी का गमला, दिया, धूप बत्ती, मूर्तियों, लेटर्स, नेम प्लेट आदि बनाना सिखाया। प्रशिक्षण में रंगीन मछली उत्पादन, मखाना प्रोसेसिंग, अजोला उत्पादन आदि के बारे में भी बताया गया।
सिधौली के पूर्व विधायक मनीष रावत के आवास पर बैठक करके बूथ कमेटी का गठन किया गया। बैठक में अखिलेश सरकार में हुए विकास कार्यों को जन जन तक पहुंचाने पर जोर दिया गया। इस मौके पर जिला महासचिव चित्रकेश यादव, जिला सचिव सत्येंद्र पाल सिंह, विधानसभा अध्यक्ष शिव प्रसाद यादव, उपाध्यक्ष संजय सिंह, रामजीवन यादव, रामस्वरूप रावत, मोहम्मद इदरीस, पंकज यादव आदि मौजूद रहे।
आगामी मंडल प्रशिक्षण वर्ग के लिए भाजपा की वर्चुअल कार्यशाला हुई। मुख्य अतिथि क्षेत्रीय संगठन मंत्री अवध क्षेत्र प्रद्युम्न ने कहा कि प्रशिक्षण कार्यशाला भाजपा की पद्धति है जो अन्य दलों में नहीं है। जिला अध्यक्ष अचिन मेहरोत्रा ने बताया कि 11 से 31 अक्टूबर के बीच 40 मंडलों में प्रशिक्षण वर्ग आयोजित होंगे। उपाध्यक्ष संजय मिश्र, अजीत मेहरोत्रा, रामहित भारती, दिनेश शर्मा, विश्राम राठौर, रोहित सिंह, राजेश शुक्ला, इंदु सिंह चौहान, आशा मौर्य आदि मौजूद थी।
विद्युत विभाग घाटे में कमी लाने के लिए जुट गया है। एक्शियन विद्युत वितरण खंड प्रथम ए के श्रीवास्तव ने बताया कि राजस्व वसूली के लिए तीन माह का समय निर्धारित किया गया है। लक्ष्य प्राप्त के लिए 10 अक्टूबर से व्यापक चेकिंग अभियान चलाया जाएगा।
लहरपुर के मोहल्ला ठठेरी टोला के सलाउद्दीन गौरी समाजवादी पार्टी के जिला सचिव बनाए गए हैं। गुरुवार को उनका मीरा टोला में जोरदार स्वागत किया गया। नेता शोभित मिश्र, मीशम अब्बास, हुमायूं खान, मुन्ना सगीर, शफीक अंसारी, अली हसन, मुन्ना रफी, अतीक अंसारी, वकील अंसारी, नफीस अंसारी, इरफान अंसारी, पुतान, राजू सभासद, इलियास अंसारी, अरशद अंसारी, रफ़ी अहमद, हबीब गौहर, सईद अहमद, मिराज अंसारी आदि ने फूल माला पहनाकर स्वागत किया।
अखिल भारतीय हिंदू महासभा प्रदेश अध्यक्ष ऋषि त्रिवेदी के आगमन पर जोरदार स्वागत किया गया। जिला प्रभारी वरुण इंदु पांडे, वीरेंद्र राज, प्रमोद त्रिवेदी, दिनेश राज, हरेश वर्मा, राजेश जोशी, धीरज वर्मा आदि मौजूद रहे।
सीएचसी कसमंडा में 10 अक्टूबर को मानसिक रोगियों व दिव्यांगों के लिए शिविर लगेगा। अधीक्षक अरविंद कुमार वाजपेयी ने बताया कि शिविर में सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक मानसिक रोगियों को मुफ्त में परामर्श व दवाएं दी जाएंगी। साथ ही दिव्यांगों के प्रमाण पत्र बनाए जाएंगे।
जनपद में डेंगू व चिकनगुनिया के 31 मरीज हो गए हैं। इन रोगों की रोकथाम के लिए जिला अधिकारी विशाल भारद्वाज ने जिन मोहल्लों में रोगी मिले हैं वहां नियमित सफाई कराने का निर्देश दिया है। एडीएम विनय पाठक ने बताया कि ईओ सफाई के साथ ही सैनिटाइजेशन सुनिश्चित करा के फोटो भी भेजेंगे।
मछरेटा के प्रधान सन्नो सामुदायिक शौचालय के निर्माण स्थल को लेकर परेशान है। उन्होंने बीडीओ को प्रार्थना पत्र देकर बताया है कि उनकी पैतृक जमीन के पड़ोस में पंचायत की जमीन है, उसमें शौचालय निर्माण प्रस्तावित है, लेकिन लेखपाल व सचिव उनकी जमीन पर शौचालय निर्माण कराना चाहते हैं। प्रधान ने प्रार्थना पत्र की कॉपी एसडीएम को भी भेजी है।
यूएन पब्लिक इंटर कॉलेज में महिला सशक्तिकरण समारोह का आयोजन किया गया। प्रधानाचार्य हरीश शुक्ल व थानाध्यक्ष ओम प्रकाश तिवारी ने बालिकाओं को जागरूक किया। इस मौके पर रामकृष्ण गुप्ता, रजनीश मिश्र, रजनी गौतम आदि मौजूद रहीं।
मछरेटा पुलिस ने दो कच्ची शराब के कारोबारियों को पकड़ा है। थाना अध्यक्ष ओपी तिवारी ने बताया कि रामचंद्र, श्री राम, कमलेश व शुक्रू को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों पर आबकारी अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई है।
वित्तविहीन मान्यता प्राप्त विद्यालयों के शिक्षकों को सरकार ने राहत का ऐलान किया है। वित्तविहीन शिक्षक महासभा ने सरकार के इस कदम का स्वागत किया है। महासभा के जिलाध्यक्ष पंकज पांडे, जिला महासचिव बेचेलाल भार्गव आदि ने सीएम के साथ ही निवर्तमान एमएलसी उमेश द्विवेदी को धन्यवाद दिया है। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए खबरनामा।
मछरेटा उप डाकघर में सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। बिचौलिए भी सक्रिय हैं। ग्राहकों ने बताया, यहाँ आधार कार्ड के लिए 100 से 150 रुपए वसूले जा रहे हैं। खूब भीड़ उमड़ रही है, लोग मास्क भी नहीं लगाते हैं।
चेहल्लुम के मद्देनजर लहरपुर में सुरक्षा के व्यापक बंदोबस्त किए गए हैं। कस्बे में पुलिस बल के साथ ही पीएससी भी तैनात की गई है। बता दें, कस्बे में केवल शिया मुसलमान ही चेहल्लुम मनाते हैं। डॉक्टर सुल्तान अली खान ने बताया कि सभी कार्यक्रम मोहल्ला काजी टोला स्थित इमामबाड़े में कोविड गाइडलाइन का पालन करते हुए मनाए जाएंगे। कोतवाल ओपी राय ने कस्बे का भ्रमण भी किया।
लोक निर्माण संघ ने छोटी लाइन रेलवे कॉलोनी के निकट सड़क के गड्ढों में रंडा का पौधा गाड़कर विरोध प्रदर्शन किया। जिला अध्यक्ष हरिओम मिश्र ने कहा कि योगी का गड्ढा मुक्ति अभियान सिर्फ छलाव है, जमीन पर इसका असर नहीं दिख रहा है। शिवशंकर दीक्षित, एजाज खान, रफीक अहमद, शादाब अंसारी, राजू नावेद, शोएब खान, जय यादव, गोविंद जायसवाल, जितेंद्र रोहित आदि मौजूद रहे।
स्वच्छता व कोविड के प्रति जागरूकता के लिए लहरपुर पालिका अध्यक्ष जासमीर अंसारी ने अभिनव प्रयास किया है। उन्होंने मजाशाह चौराहे पर एलईडी लगवाई है। इस पर जागरूकता संदेश चलेंगे। गुरुवार को अध्यक्ष श्री अंसारी ने एलईडी का उद्घाटन किया। इस मौके पर ईओ हृदयानंद उपाध्याय, अवर अभियंता सिमरा सहित नगर पालिका कर्मी एवं सभासद मौजूद रहे।
जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने बैठक की अध्यक्षता करते हुए कलेक्ट्रेट सभागार में गरीब कल्याण रोजगार अभियान का हाल जाना।
जिलाधिकारी ने बताया कि अभियान का उद्देश्य गरीबों एवं प्रवासी श्रमिकों को आजीविका अवसर उपलब्ध कराना है, इसलिए इसे बहुत गंभीरता से लिया जाए। बैठक में उपायुक्त श्रम एवं रोजगार सुशील कुमार श्रीवास्तव, परियोजना निदेशक डीआरडीए ए के सिंह, उप कृषि निदेशक अरविंद मोहन मिश्रा आदि उपस्थित रहे।
जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने गुरुवार की शाम एकीकृत कोविड कमांड एवं कंट्रोल सेंटर का निरीक्षण कर व्यवस्थाएं देखी। शिकायतों के निस्तारण की समीक्षा करते हुए कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का कार्य पूरी गंभीरता से करने का निर्देश दिया। जिलाधिकारी ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने और अनावश्यक घर से न निकलने की अपील भी की।
लहरपुर विधायक सुनील वर्मा ने बेहटा मंडल में कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करके कार्यकर्ता प्रशिक्षण कार्यक्रम पर मंथन किया। इसके बाद विधायक ने बेहटा बूथ अध्यक्ष विकास द्विवेदी के पिता की मृत्यु पर शोकाकुल परिवार से मिलकर शोक व्यक्त किया। इस दौरान मंडल अध्यक्ष सलील श्रीवास्तव, हरगोविंद मौर्य, अजय पटेल, संतोष शुक्ला, संजय अवस्थी, संतोष गुप्ता, सुनील सिंह, दिनेश शुक्ला, संदीप आदि मौजूद रहे।
मुस्कान गेस्ट हाउस में शुक्रवार को बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं का जमावड़ा लगेगा। यहां पार्टी के संस्थापक स्वर्गीय काशीराम को श्रद्धांजलि दी जाएगी।
वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए खबरनामा।
Excitement like never before. The world's favorite Indian.
नाबार्ड बैंक की ओर से बिस्वा के गांव भिनैनी व कमुआ में स्वच्छता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। जिला प्रबंधक आर के शर्मा ने स्वच्छ रहने के टिप्स दिए। आर्यावर्त बैंक बिस्वा मंडल के प्रबंधक जे के सिंह ने ग्रामीणों को विभिन्न योजनाओं की जानकारी दी। कार्यक्रम में रूट संस्था के विकास सिंह तोमर, राधेलाल, योगेश कुमार आदि ने भी हिस्सा लिया।
जागरूकता व तमाम प्रतिबंध के बाद भी पराली जलाने की घटनाएं पूरी तरह रुक नहीं रही हैं। गुरुवार को एसडीएम महोली शशि भूषण राय और एसडीएम सिधौली संतोष राय ने शिकायतों की जांच की। सूत्रों की माने तो एसडीएम सिधौली ने एक किसान पर ढाई हजार रुपए जुर्माना भी बोला है।
सीतापुर में नेपाली महिला सीता पकड़ी गई है। शहर के मंडी के निकट से पकड़ी गई महिला तेलंगाना से जहर खुरानी की घटना को अंजाम देकर भागी थी। तेलंगाना पुलिस उसका पीछा कर रही थी। सीतापुर पुलिस के सहयोग से तेलंगाना पुलिस महिला को पकड़ने में कामयाब रही। महिला नेपाल भागने के फिराक में थी। सूत्रों की माने तो महिला के दो साथी लखीमपुर में पकड़े गए हैं। हालांकि पुलिस इस मामले में कुछ भी बोलने से कतरा रही है।
शहर के मोहल्ला चौधरी टोला में विजिलेंस की संयुक्त टीम ने विद्युत चेकिंग अभियान चलाया। 105 उपभोक्ताओं के कनेक्शन चेक किए गए, 14 पुराने मीटर बदले गए और 16 मीटर घरों से बाहर लगाए गए। 11 बकायेदारों के कनेक्शन काटे गए। एसडीओ शुभम सिंह ने बताया कि बिजली चोरी के खिलाफ अभियान जारी रहेगा। टीम में जेई मोहम्मद राशिद, खुशनूर अहमद, इंस्पेक्टर सर्वेश यादव शामिल रहे।
सड़क सुरक्षा सप्ताह के चौथे दिन परिवहन विभाग ने खैराबाद के टोल प्लाजा पर प्रदूषण जांच कैंप लगाया। यहां दर्जनों वाहनों की जांच की गई, जिनमें तीन गाड़ियां अनफिट मिली। एआरटीओ प्रवर्तन डॉक्टर उदित नारायण पांडे ने बताया कि सत्तावन भारी वाहनों पर रेडियम टेप भी लगवाया गया। साथ ही चेकिंग अभियान बारह डग्गा मार वाहनों के साथ ही सत्तासी लापरवाह चालकों पर कार्रवाई की गई। कैंप में पीटीओ सहपर किदवई, आरआई रामबचन आदि मौजूद रहे।
आगा खां फाउंडेशन ने कसमंडा में जागरूकता शिविर लगाया। इसमें बीएमसी पुष्पा देवी ने ग्रामीणों को संचारी रोगों से बचने का तरीका बताया और स्वच्छता की शपथ दिलाई। ग्राम पंचायत अधिकारी विपिन यादव ने कोविड से बचने के लिए फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करने का आह्वान किया।
यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए eye india.
हमें दीजिए इजाजत। शुभ रात्रि, शब खैर। आज के खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar, Sitapur. सह प्रायोजक JPS Bajaj, station road, Sitapur.